नमस्कार, आज हम बनाएँगे shahi paneer recipe restaurant style में। तो चलिए शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए 500 ग्राम पनीर, पाँच मीडियम साइज़ टमाटर, एक इंच लंबा अदरक का टुकड़ा, दो मीडियम साइज़ प्याज, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, तीन चार हरी मिर्च, तीन टेबल स्पून काजू टुकड़ा, या फिर काजू टुकड़ा नहीं है तो आप साबुत काजू आठ दस ले सकते हैं। काजू को पाँच मिनट के लिए पानी में भिगो कर रखें। प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को बारीक काट कर स्मूथ पेस्ट बना लें। टमाटर और काजू का भी बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लें। इस रेसिपी में पेस्ट का बिल्कुल बारीक होना बहुत ज़रूरी है। कढ़ाई में तीन चार टेबल स्पून ऑयल डालें और ऑयल गर्म हो जाने पर प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालकर गोल्डन ब्राउन होने तक भूनें। जब प्याज बिल्कुल गोल्डन हो जाए तब टमाटर और काजू का पेस्ट डाल दें और उनको दो तीन मिनट चलाते हुए या फिर तेल अलग होने तक भूनें। तेल के पूरी तरह अलग हो जाने पर वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी मसालों को 20 से 25 सेकंड तक भून लें। यदि आप लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप बिना लहसुन प्याज के भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। आधा ग्लास पानी मैंने उसी जार में डाला है जिसमें प्यूरी तैयार की थी। इस पानी को मसाले में डाल दीजिए और एक दो मिनट के लिए भून लीजिए। मसाले में आधा आधा कप पानी डालते जाएँ और करछी से गोल गोल घुमाते जाएँ। एक साथ सारा पानी ऐड नहीं करना है। अगर हम धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे तो हमें ग्रेवी का पता चल जाएगा कि वह कितनी गाढ़ी है। धीरे धीरे पानी ऐड करने से मसाला फूलता चला जाएगा, क्योंकि काजू फुलावट वाला होता है और वह मसाले को गाढ़ापन और रिचनेस दे देता है। पानी डालने के दो तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि ग्रेवी पूरी तरह से फूल चुकी है। इस समय आप उतना पानी ऐड करें जितनी पतली या गाढ़ी आपको ग्रेवी रखनी है और उसको दो तीन मिनट उबलने दें। शाही पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए ग्रेवी का परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। काजू के पेस्ट को कढ़ाई में डालकर जब मसाला तैयार किया जाता है तो वह कढ़ाई में चिपक जाता है, इसलिए लगातार चलाते हुए मसाला भुनें। पनीर को अपने मनपसंद टुकड़ों में काट लें। आप इस रेसिपी में घर के बने पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं। रेसिपी में फ्रेश पनीर का इस्तेमाल करें। ग्रेवी को पकते हुए तीन से चार मिनट पूरे हो चुके हैं। वन टेबल स्पून कसूरी मेथी और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालकर मिला लें।
पनीर के टुकड़ों को ग्रेवी में डालकर एक उबाल आने तक पका लें और तुरंत गैस बंद कर दें। इस टाइम हम ज़्यादा देर पनीर में गैस चलाएँगे तो पनीर बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा और वह अपना स्वाद भी खो देता है।
अगर।
कुछ छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हुए यदि हम अपने शाही पनीर की सब्ज़ी को बनाएँगे तो वह बहुत ही अच्छी रेसिपी बनकर तैयार होगी। शाही पनीर की सब्ज़ी को बाउल में निकाल रोटी, पराठा, नान, चावल किसी के भी साथ सर्व करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।